गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, IGNOU की तरफ से रिजल्ट की एक बार फिर से नई अपडेट आ गई है। जैसे आप रिजल्ट को चेक करने के लिए जाएंगे तो आप यहाँ पर जैसे आएंगे टर्म एंड पर क्लिक करेंगे, ठीक है। टर्म एंड पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देख रहे होंगे, आपको एक यहाँ पर लिंक सा मिल जाता है। क्या लिखा है, दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट न्यू। जैसे हम इसमें एग्जाम रिजल्ट न्यू पर क्लिक करते हैं, वैसे आपको यहाँ पर एक इंटरफेस दिखाई दे रहा 25 जनवरी 2023, यानी 25 तारीख को फिर से रिजल्ट अपडेट किया गया। इससे पहली वाली जो अपडेट थी वो 24 तारीख की आई थी, जिसका मैंने वीडियो बना दिया था। कल किसी कारण से मुझे टाइम नहीं मिला था, इसलिए वीडियो नहीं बनाया था, इसलिए आज मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। 26 जनवरी 2023 की आज गणतंत्र दिवस है, ठीक है। तो 25 तारीख को रिजल्ट की अपडेट आई थी और मैंने रिजल्ट को चेक किया था और काफ़ी शॉकिंग रिजल्ट इस बार आए हैं। काफ़ी बच्चों की फेल भी हैं और काफ़ी बहुत ही कम मार्क्स आए हैं, वो भी मैं दिखाऊंगा कितने बच्चे फेल हुए हैं, कितने लोगों के कम मार्क्स हैं। काफ़ी शॉकिंग रिजल्ट भी आपको मैं आज यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो रिजल्ट चेक करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पर लिंक दिया है, वहाँ से आप डायरेक्ट इस लिंक पर आ जाएंगे। और यहाँ पर आने के बाद सीधा आपको एक काम करना पड़ेगा, यहाँ पर आपका चाहे 9 डिजिट का इनरोलमेंट नंबर है या 10 डिजिट का, यहाँ पर लिखना है। फिर आपको क्या करना है, सबमिट वाले उस पर ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे वैसे आपका रिजल्ट वहाँ पर शो कर जाएगा, ठीक है। तो आप सभी लोग जा कर के अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। और मैंने ब-, कुछ रिजल्ट चेक किए हैं जिसमें बड़ा बहुत ही खतरनाक टाइप का रिजल्ट आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की मैंने बैक देखी थी और काफ़ी उनकी मैं दिखाऊंगा कितने बच्चे फेल हुए हैं, कितनों की बैक आई और किस कैसे कैसे मार्क्स आ रहे हैं। और ज़्यादातर उसमें जो स्टूडेंट हो फर्स्ट ईयर के हैं, ठीक है। तो उन बच्चों का भी रिजल्ट मैं आपको दिखाऊंगा। और, और एक ही सब्जेक्ट में तमाम सारे बच्चे लगातार फेल हैं और लगभग पता नहीं कैसे क्यों होता, अभी मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। देखिएगा, सबसे पहले रिजल्ट को मैं आपको रिजल्ट दिखा, देखिए टर्म एंड दिसंबर 2022 अपडेट आपको जो दिख रही होगी 25 जनवरी को ही दिख रही होगी। 25 जनवरी को फिर से अपडेट रिजल्ट किया गया है। और यहाँ पर रिजल्ट इस स्टूडेंट का देखिए क्या है, B H D L A one thirty five में 100 में से 14 नंबर 14 मार्क्स आए हैं। और इस रिजल्ट को जो अपडेट किया गया वो 23 तारीख को आया था, ठीक है। 24 वाली अपडेट में शो नहीं कर रहा था, आज जो 25 जनवरी की अपडेट आई है उसमें इन बच्चों का रिजल्ट शो कर रहा है। कई बार ऐसा होता कि आपका रिजल्ट शो करता है, कई बार आपका जो रिजल्ट होता है शो नहीं करता। देख सकते हैं इस बच्चे का रिजल्ट क्या है, इनकी बैक आई, क्या हो गए, फेल कर दिया गया, 14 मार्क्स है, इनको दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा या फोटोकॉपी आंसर शीट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। स्टूडेंट का देखिएगा क्या है, टर्म एंड दिसंबर 2022 अपडेट आपको यहाँ पर 25 जनवरी की ही शो कर रही होगी। और जैसे हम इस रिजल्ट को चेक करेंगे आप देख लीजिए B H D L A one one thirty five में इस स्टूडेंट के कितने हैं, 12 नंबर आए हैं। आप देख सकते हैं इनकी भी बैक है और इनका भी जो रिजल्ट अपडेट किया था वेबसाइट पर तेरह, अ, तेईस, सॉरी, तेईस तारीख को अपडेट किया गया, 23 जनवरी को। और जो शो हो रहा हो 25 जनवरी वाली जो अपडेट आई है, कल अपडेट आई थी, उसमें इनका रिजल्ट शो करा। देख सकते हैं इस बच्चे की भी बैक आई है। दो लोगों का मैंने रिजल्ट देखा और दोनों की क्या है, बैक है और दोनों को फेल कर दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। तो देख लीजिएगा क्या, टर्म एंड दिसंबर 2022 अपडेट जो है 25 जनवरी की है, यानी कल की आज 26 जनवरी है। जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पर स्टूडेंट का देखेंगे B H D L A one thirty five में एट मार्क्स आए हैं, आठ नंबर आप देख सकते हैं। अपडेट तेईस तारीख को ही किया गया, पच्चीस वाली में शो हो रहा। ये भी क्या है, इनको भी फेल कर दिया गया, इनकी भी बैक आ गई। तीन रिजल्ट तीन फेल। आगे देखिएगा स्टूडेंट का देखिएगा क्या, टर्म एंड दिसंबर 2022 आप देख सकते हैं 25 जनवरी की अपडेट यहाँ पर की गई है। जो अपडेट किया गया रिजल्ट 25 तारीख तक अपडेट किया गया। आप देख सकते हैं B H D L A one thirty five में क्या ग्यारह नंबर आए हैं, ये भी इनकी भी बैक आ गई है। आप देख सकते हैं तेईस तारीख वाली, तेईस तारीख को अपडेट किया गया तो पच्चीस वाली में इनका भी रिजल्ट देख रहे हैं शो कर रहा है। ठीक है, एक स्टूडेंट का मैं आपको और रिजल्ट देखिए, टर्म एंड दिसंबर 2022 exam result 25 जनवरी 2023 को इनका रिजल्ट को अपडेट किया गया। आप देख सकते हैं इनके दो रिजल्ट आए हैं। एक खास तौर पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस रिजल्ट को, खास तौर पे आप सभी लोग देखिएगा क्या, B E G C one thirty one और B H D L A one thirty five. आप देख सकते हैं तेईस तारीख को B H D L A, लेकिन इनके नंबर नहीं दिख रहे हैं, नंबर नहीं दिख रहा। और यहाँ पर रिमार्क में क्या लिखा है, कोर्स ऑलरेडी कंप्लीटेड, दोनों में लिखा गया कोर्स ऑलरेडी कंप्लीटेड। ऐसा क्यों आता है, ऐसा रीजन क्या है कि इस बच्चे का रिजल्ट आया है बट मार्क्स नहीं दिए गए, कितना नंबर आया कितना नहीं आया, शो नहीं करा। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये होता है, कैसा होता है, कई बार जो बच्चे हैं Exam दे देते हैं, Exam देने के बाद बच्चा पास कर जाता है लेकिन उसके मार्क्स कम रहते हैं, फिर वो दोबारा Exam देता है। कोर्स ऑलरेडी कंप्लीटेड का मतलब है कि आपने इस पेपर को पास कर लिया है और पेपर पास करने के बाद दोबारा बच्चे पेपर देते हैं। तो इस प्रकार से रिजल्ट को चेक करता है। बहुत सारे बच्चे घबरा जाते हैं कि उनकी यूएफएम लग गया है, उन पर चीटिंग लग गई, इस प्रकार का कुछ नहीं होता। ये ऐसा इसमें नॉर्मली है, इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है कि आपने पेपर को पास कर लिया है फिर भी किसी वजह से आपने दोबारा फॉर्म भर दिया गलती से, या कई बार बच्चे जानबूझ करके कम नंबर आ जाता है और सोचते हैं कि कम नंबर है दोबारा Exam दे देंगे। देखो एक बार अगर आप IGNOU में पास हो गए हैं तो आप पास हो गए हैं, दोबारा Exam देने का कोई भी आपको फ़ायदा नहीं है। जो बच्चे मान लो किसी बच्चे ने पेपर दिया, ठीक है, मान लो बी ए, बी ए का बच्चा है, ठीक है, बीए में पैंतीस नंबर पासिंग मार्क है, ठीक है, बैचलर डिग्री में। अगर किसी बच्चे के 35 नंबर आ जाते हैं और 35 नंबर से वो सेटिस्फाई नहीं है, संतुष्ट नहीं है, तो दोबारा पेपर देने से उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उसका 35 नंबर ही रहेगा। सिर्फ रीचेकिंग रिवैल्यूएशन करवाओगे, जो 35 आया वो तभी बढ़ सकता, नहीं तो किसी वजह से कई बार बच्चे 35 नंबर आ जाता है, 40 नंबर आ जाता है, उनको नंबर कम लगते हैं तो दोबारा Exam देने की कोशिश करते हैं और दोबारा पेपर देने का कोई भी आपको फ़ायदा या बेनिफिट होने वाला नहीं है। इसलिए दोबारा पेपर देने का कोई, अगर एक बार Exam में आप पास हो गए हैं तो भैया मतलब पास हो गए, दोबारा पेपर दोगे तो इस प्रकार से आपको शो करेगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे ना, ये लिख रहा है ना Course already completed, course already completed, इसका ग्रेड कार्ड में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, मार्कशीट में कुछ प्रभाव नहीं। एक बार पास होने के बाद आप दोबारा पेपर देने का कोई फ़ायदा नहीं, सिर्फ आपके पैसे ख़राब होंगे और आपका समय ही ख़राब होगा, ठीक है। तो इस इन कामों को मत कीजिए, जो भी एक बार पास हो जाते हैं ऐसी काम को करने का आपका कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। सिर्फ समय और पैसा बर्बाद हो रहा है इससे, ठीक है। एक रिजल्ट में आओगे और आपको देखिए टर्म एंड दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट आप देख सकते हैं 25 जनवरी की यहाँ पर अपडेट किया गया है, ठीक है। इस बच्चे का देखिए B H D eleven thirty five में क्या है, 35 मार्क्स आए हैं, ठीक है। और 23 जनवरी को अपडेट किया गया, बट 25 वाली में शो कर आप देख सकते हैं 35 नंबर, ये तो पास कर दिए गए हैं, ठीक है, ये बच्चा पास है। तो इसी प्रकार से भाई 35 नंबर जैसे इस स्टूडेंट का 35 नंबर आया है, तो अब 35 नंबर एक बार आ गया, आप पास कर गए हैं, तो दोबारा पेपर देने से आपका कोई फ़ायदा नहीं। आप दोबारा एग्जाम फॉर्म भर देंगे तो पेपर दे देंगे, रिजल्ट आएगा, रिजल्ट में वही लिख किया जाएगा कोर्स ऑलरेडी कंप्लीटेड। तो इस प्रकार से आप दोबारा एग्जाम मत दीजिए, इससे आपका कोई भी फ़ायदा होने वाला नहीं है। एक बार अगर आपने एग्जाम पास कर लिया है तो आप एग्जाम पास ही हो गए हैं, ठीक है। स्टूडेंट का देखिए क्या है, टर्म एंड दिसंबर 2022 एग्जाम रिजल्ट आपको शो करा 25 जनवरी 2023 की जो अपडेट आई है, कल अपडेट आई थी, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा इनका B H D one thirty five में कितना है, 39 मार्क्स है, आप देख सकते हैं। और इनकी जो अपडेट यहाँ पर शो कर रही है आप देख सकते हैं 23 जनवरी की अपडेट यहाँ पर है, 39 मार्क्स हैं, इनको भी क्या कर दिया गया है, ये भी पास हैं, ठीक है। 39 पासिंग मार्क होता है, ठीक है। लेकिन मास्टर डिग्री जो होती है ना, जैसे एमए की डिग्री एमए में अगर है तो उसमें 40 नंबर है पासिंग मार्क, ठीक है। 40 नंबर आपको लाना पड़ेगा तभी आप पास होंगे। लेकिन बीए, बीकॉम, बीएससी, बैचलर डिग्रियाँ जो होती हैं उसमें 35 नंबर है, 100 में से 35 नंबर पास वाला होता है, ठीक है। और अभी जिस भी बच्चे का रिजल्ट नहीं शो कर रहा होगा, आप देख रहे होंगे 25 जनवरी की जो अपडेट है, अगर आपका रिजल्ट में अभी भी इनरोलमेंट नंबर नॉट फाउंड आ रहा है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, टेंशन मत लीजिएगा, आपका रिजल्ट बहुत ही जल्द डिक्लेयर कर दिया जाएगा और रिजल्ट धीरे-धीरे डिक्लेयर हो रहे हैं। अगली जो रिजल्ट की अपडेट होगी शायद आनी होगी तो इस हफ्ते में आ जाएगी, नहीं तो अगले वीक में 2-3 दिन फिर रिजल्ट अपडेट होगा। तो रिजल्ट की अपडेट इसी तरह से आती रहेंगी, जब भी आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बता दूंगा। सिर्फ आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, जब भी रिजल्ट की अपडेट आएगी तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। और इस रिजल्ट में मैंने दिखाया कि कई सारे बच्चे फेल हो गए हैं, ठीक है, कई सारे बच्चों की बैक आई है। तो बैक आने का सिंपल सा रीज़न है कि आप फोटो कॉपी आंसर शीट के अप्लाई कर लिए, रीचेकिंग यानी रिवैल्यूएशन करवा लीजिए, या आप दोबारा जून में जब एग्जाम होगा, अगला एग्जाम कब होगा, जून 2023 में, तो जून 2023 में आप दो सौ रुपये का एग्जाम फॉर्म भर के दोबारा एग्जाम भी दे सकते हैं, क्योंकि रीचेकिंग में रिवैल्यूएशन में पैसे ज़्यादा लगते हैं, तो अगर आप उतना नहीं कर सकते हैं तो आप दोबारा एग्ज़ाम ही दे दीजिएगा, ठीक है, दोबारा पेपर दे दीजिएगा, दोबारा भी आप पास हो जाएंगे। तो उसमें कोई भी घबराने या टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेंगी। Thank you so much.